दोस्तों, आज हम आईटीसी और भेल को साथ में डिस्कस करने वाले। आईटीसी की बात करें, स्टॉक जो बहुत तेजी से दौड़ा, लोगों को मालामाल कर गया, अभी फिलहाल रेस्ट के मोड में। आपको ये पता ही होगा, लंबी छलांग लगाने के लिए कुछ दूर पीछे कदम हटाने पड़ते हैं और फिर बड़ी छलांग लगाई जाती है। तो बिल्कुल आईटीसी वही कर रहा है। जल्दी यहाँ पे आपको बहुत बड़ी छलांग लगती हुई दिखाई देगी। यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट है आईटीसी को लेकर, जिसको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। साथ में अगर हम भेल की बात करें तो इसने बहुत ही ज़बरदस्त तेजी दिखाई है। भेल का स्टॉक जो काफ़ी समय से एक जगह पे पड़ा हुआ था, दौड़ नहीं रहा था, लेकिन जब दौड़ने लगा तो काफ़ी शानदार दौड़ा। और ये स्टॉक मैंने आपको लगातार सजेस्ट किया हुआ, आपको पता होगा जो स्टॉक मैंने सजेस्ट किए वो समय समय पे ज़बरदस्त तरीके से दौड़ रहे। चाहे आप यहाँ पे आप आईआरएफसी को ले लो या फिर आईटीसी को ले लो, भेल को ले लो, ये सारे स्टॉक मैं लगातार पिछले एक साल से आपको सजेस्ट कर ही रहा हूँ और उससे पहले भी मैंने सजेस्ट किए हुए। भले ही कोई स्टॉक समय पे नहीं दौड़ता, लेकिन जब समय आता तो बिल्कुल दौड़ता है। ये सारे स्टॉक दौड़ने वाले हैं क्योंकि वाकई में ये फंडामेंटली मजबूत है और कारोबार इनका अच्छा है। तो यहाँ पे आईटीसी में इस समय काफ़ी संभावना बन रही है, जिसको जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और भेल इस समय काफ़ी शानदार लग रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बनेगी या क्या है इसके आगे के टारगेट, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले आईटीसी की अगर बात करें तो स्टॉक की क्लोजिंग 342 पर रही, जहां पे हमें 0.71% की तेजी देखने को मिली। वैसे इंट्राडे में स्टॉक 345 तक भी गया, उसके बाद में कुछ प्रॉफिट बुकिंग आई, स्टॉक थोड़ा सा नीचे जरूर आया। यहाँ पे आप देख सकते हो पिछले एक साल के हिसाब से स्टॉक ने 54% का शानदार रिटर्न दिया, सिक्स मंथ के हिसाब से स्टॉक ने 27% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया हुआ है। और अगर हम वन मंथ की बात करें स्टॉक में 1.79% की वापस ऊपर के लेवल से गिरावट हुई है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो फाइव डेज के हिसाब से पॉइंट नाइन जीरो परसेंट की तेजी है। तो कुल मिला के स्टॉक आपको लगभग एक डेढ़ महीना हो गया होगा एक ही जगह पे आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। ऑल टाइम इसने हाई बनाई, उसके बाद में स्टॉक फिर थोड़ा नीचे आता हुआ दिखाई देगा। अब आईटीसी की बात करें तो ये एक तरह से मार्केट का लीडर बना है। आईसीआईसीआई बैंक, आईटीसी और रिलायंस इंडस्ट्रीज, इसके अलावा अदानी इंटरप्राइजेस, एक्सिस बैंक और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये पांच कंपनियां जिन्होंने एक नई ऊंचाई पे पहुंचा है हमारे बीएसई सेंसेक्स को और निफ्टी फिफ्टी को। बहुत बड़ा इनका योगदान है और इन्हीं की वजह से हमें एक बाज़ार में नई हाई देखने को मिली है। और आप देख सकते हो इनका अगर मार्केट शेयर देखें तो इसमें आपको दिखाई देगा कि आईसीआईसीआई बैंक का जो है 370 पॉइंट का कंट्रीब्यूशन है। इसके अलावा अगर देखें तो आईटीसी जिसने 314 पॉइंट का ज़बरदस्त कंट्रीब्यूशन दिया है। इसके अलावा रिलायंस इंडस्ट्रीज जिसने 281 पॉइंट का कंट्रीब्यूशन दिया है। अदानी एंटरप्राइज की बात करें तो 153% पॉइंट का यहाँ पे आपको कंट्रीब्यूशन दिखाई देगा। एक्सिस बैंक का 139 पॉइंट का है टोटल कंट्रीब्यूशन है और एसबीआई का 114 पॉइंट का। तो ये आप समझ ही सकते हो कि ये जो कंपनियां, छह कंपनियां जिसमें सेकंड नंबर है आईटीसी का, जिसने सबसे शानदार प्रदर्शन किया है और बहुत ही ज़बरदस्त आईटीसी ने एक तरह से अपना कंट्रीब्यूशन दिया, जिसकी वजह से हमें एक नई बाजार में हाई देखने को मिली है।
और यहाँ पे आप देख सकते हो कि एफएमसीजी इंडेक्स फिलहाल तेज़ी से मूव करता हुआ आपको दिखाई देगा। जितने भी एफएमसीजी सेक्टर के शेयर हैं उनमें तेज़ी दिखाई दे रही है। और इसके भी जब वजह सबसे बड़ी यह है कि रूरल एरिया से डिमांड निकल के आ रही है। इस बार नॉर्मल हमारा मानसून रहा है और जिस तरह से फसलें अच्छी हुई है, डिमांड निकल के आ रही है और फेस्टिवल सीजन भी बहुत तेज़ी से चल रहा है। ऐसे में एफएमसीजी सेक्टर अब कमाल करेगा। जब बहुत सारी नरमी थी उसकी जगह पे माहौल पॉजिटिव बनना शुरू हो गया। ऐसे में एफएमसीजी सेक्टर का ये खिलाड़ी आईटीसी कमाल करता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि आपको पता होगा सिगरेट के बिजनेस के बाद में जो सबसे बड़ा बिजनेस है वो है एफएमसीजी सेक्टर का। इसके अलावा कंपनी का एग्री कमोडिटीज़ का बिजनेस भी है और होटल बिजनेस भी कंपनी का बहुत ही शानदार चल रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आने वाले समय पॉजिटिव संभावना बनेगी। ऐसे में अगर आप देखें आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की तरफ से पंकज पांडे का कहना है कि फूड कैटेगरीज में आने वाले समय में और भी तेजी देखने को मिल सकती है। एफएमसीजी सेक्टर की जितनी कंपनियां, चाहे आईटीसी हो, ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज हो, नेस्ले इंडिया या फिर इमामी और कोलगेट पामोलिव, इन कंपनियों के प्रदर्शन में और अच्छी तेजी देखने को मिलेगी और इनके प्राइस और आपको बढ़ती हुई दिखाई देगी, क्योंकि अब इनकी डिमांड और बढ़ती हुई दिखाई देगी। तो कुल मिला के ये समय है एफएमसीजी सेक्टर की इन कंपनियों में दाव लगाने का। अगर हम आईटीसी की बात करें तो आप देख सकते हो इसका सेल्स और प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है। मार्च 2021 की बात करें तो कंपनी का सेल्स टोटल 49,257 करोड़ रुपीस के आसपास था, जो मार्च 2022 में बढ़ के 60,645 करोड़ रुपीस का हो गया और इस टीटीएम में 69,261 करोड़ रुपीस हो गया टोटल सेल। तो लगातार आपको हर साल सेल्स बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट को अगर देखें तो मार्च 2021 में जहाँ पे 17,065 करोड़ रुपीस का था, जो मार्च 2022 में बढ़ के 20,623 को भी हो गया और इस टीटीएम 23,533 को भी हो गया। तो लगातार ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ रहा है। नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो मार्च 2021 में जहाँ पे 13,383 को बीच का टोटल प्रॉफिट था कंपनी का, वो मार्च 2022 में बढ़ के 15,503 करोड़ तक पहुंच गया और इस टीटीएम 17,546 करोड़ तक पहुंच गया। तो लगातार आप देख सकते हो कि सेल्स और प्रॉफिट बढ़ रहे हैं। ईपीएस 2021 में जहाँ पे 10.69 रुपीज़ था, वो इस बार बढ़ के 13.98 रुपीज़ हो गया। तो काफ़ी शानदार प्रदर्शन कर रहा है। आप इसके सेल्स के आंकड़े देख सकते हो, लगातार आपको बढ़ते हुए दिखाई देंगे। जहाँ पे टेन ईयर के हिसाब से नाइन परसेंट पॉजिटिव था, फाइव ईयर के हिसाब से सेवन परसेंट पॉजिटिव, थ्री ईयर के हिसाब से एट परसेंट, लेकिन इस टीटीएम ट्वेंटी सेवन परसेंट पॉजिटिव इसका सेल्स। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो टेन ईयर के हिसाब से टेन परसेंट है, फाइव ईयर के हिसाब से एट परसेंट और थ्री ईयर के हिसाब से सिक्स परसेंट, लेकिन इस टीटीएम ट्वेंटी वन परसेंट पॉजिटिव है। तो प्रॉफिट और सेल्स दोनों ही शानदार है। ऐसे में आपको आईटीसी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। यहाँ पे अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो आपको यहाँ पे चौंकाने वाले आंकड़े निकल के दिखाई देंगे। दिसंबर 2021 में जहाँ पे एफआई की होल्डिंग मात्र 9.99% थी, वो सितंबर 2022 में बढ़ के 42.68% तक पहुंच गई है। यानी एक तरह से देखें तो आधे शेयर एफआई के पास चले गए। डीआई की बात करें तो उनकी होल्डिंग फिलहाल 42.38% के आसपास है। सारे के सारे शेयर फिलहाल एफआई और डीआई के पास है। गवर्नमेंट की होल्डिंग में यहाँ पे आपको 0.04% दिखाई देगी, जो पहले नहीं थी। अब जनरल पब्लिक की बात करें, जिनकी जून क्वार्टर में होल्डिंग 44.50% थी, वो घट के 14.87% रह गई है। यानी जनरल पब्लिक के सारे के सारे शेयर एफआई और डीआई ने बांट लिए। तो आप ये समझ ही सकते हो ये स्टॉक रॉकेट बनेगा। इसमें आपको जल्दी ही दाव लगाना चाहिए, क्योंकि जनरल पब्लिक के सारे शेयर शिफ्ट हो रहे हैं एफआईडीआई की तरफ। यहाँ पे ये समझ सकते हो ये स्टॉक अब यहाँ पे रुके नहीं रुकने वाला है।
भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड की बात करें स्टॉक की क्लोजिंग 81 पर रही, जहाँ पे पॉइंट फोर नाइन परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिली। बड़ी तेजी के बाद प्रॉफिट बुकिंग हो रही है। पिछले एक साल में स्टॉक ने थर्टी सेवन परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। यहाँ पे सिक्स मंथ की बात करें तो फिफ्टी सिक्स परसेंट का जबरदस्त रिटर्न दिया है। और अगर हम बात करें वन मंथ की तो स्टॉक ने nine point three nine percent की अच्छी खासी तेजी दिखाई है और सिर्फ पाँच दिन के हिसाब से भी एट परसेंट की हमने तेजी देखी है। तो आप देख सकते हो कि लगातार स्टॉक दौड़ा, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो रही है। एफ एंड ओ बैन में लगाया गया है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आप देख सकते हो इसने अपनी 95 परसेंट की जो मार्केट वाइड पोजीशन लिमिट है उसको क्रॉस किया। ऐसे में भेल अभी फिलहाल एफ एंड ओ बैन के तहत है। और इसमें आप देख सकते हो डेल्टा कॉर्पोरेशन भी है, India Bulls housing finance limited, ये कंपनियों को एफ एंड ओ बैन में लगाया गया है। अब यहाँ पे एक्सिस सिक्योरिटीज़ की तरफ से इसकी बाय की कॉल निकल के आ रही है। उनके हिसाब से जो इसका टारगेट दिया है वो नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, यानी स्टॉक जल्द ही थ्री डिजिट में जा सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी पॉजिटिव माहौल बना हुआ है। जल्दी ही यहाँ पे फिर से तेजी की संभावना बनेगी प्रॉफिट बुकिंग के बाद। इसमें आपको स्टॉप लॉस लगा रहा है सेवेंटी टू का। अगर ये स्टॉप लॉस टूटा तो फिर बड़ी गिरावट की संभावना बन सकती है, लेकिन फिलहाल ऐसी संभावना नहीं है। जिस तरह से इनकी ऑर्डर बुक मजबूत है और जिस तरह से इनका कारोबार बढ़ रहा है, ये स्टॉक लगातार दौड़ने वाला है। आप देख सकते हो सेल्स मार्च 2021 में जहाँ पे इनका 17,309 को बीच के आसपास था, वो इस टीटीएम में 23,072 को अभी तक पहुंच गया। ज़बरदस्त उछाल आया है इनके सेल्स में। यहाँ पे अगर हम कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो मार्च 2021 में जहाँ पे माइनस था थ्री थाउजेंड फोर्टी नाइन को बीच, वो इस बार एट हंड्रेड ट्वेंटी सेवन को बीच पॉजिटिव हो चुका है। बहुत ही शानदार बढ़ोतरी। इसके अलावा नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो मार्च 2021 में कंपनी को टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड को बीच का बड़ा लॉस था, जो इस बार सेवन हंड्रेड सिक्सटी फोर को बीच के प्रॉफिट में बदल गया है। तो काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया कंपनी ने, यानी बड़े लॉस से कंपनी प्रॉफिट में आई है। पिछले दस साल की परफॉर्मेंस देखें तो टेन ईयर के हिसाब से इसका सेल्स माइनस एट परसेंट है, फाइव ईयर के हिसाब से minus six percent, three year के हिसाब से माइनस इलेवन परसेंट, लेकिन इस T T M eighty one percent positive हो चुका है। तो पिछले कई सालों से जहाँ लगातार सेल्स कंपनी का माइनस बना हुआ था, उसमें एक बड़ी उछाल आई है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो टेन ईयर के हिसाब से माइनस ट्वेंटी फोर परसेंट है, फाइव ईयर के हिसाब से minus one percent, three year के हिसाब से माइनस ट्वेंटी फोर परसेंट, लेकिन इस T T M one hundred forty four percent positive है। तो प्रॉफिट और सेल्स दोनों ही कंपनी के बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। ऐसे में आपको दाव बिल्कुल लगा लेना चाहिए। यहाँ पे अगर आप देखें इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न में sixty three point one seven percent के शेयर सरकार के है। एफ I की बात करें तो उनकी होल्डिंग four point eight one percent के, जबकि पिछले जून में ये four point two two percent थी। डी I की बात करें तो twelve point five nine percent की होल्डिंग थी क्वार्टर वन में, इस बार वो fourteen point four five percent हो गई है। यहाँ पे जनरल पब्लिक की बात करें तो क्वार्टर वन में twenty point zero two percent की होल्डिंग थी, वो seventeen point five seven percent हो गई है। तो यहाँ पर भी वही आपको मैटर दिखाई देगा, एफ I और डी I दोनों ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया, जनरल पब्लिक की होल्डिंग कम हुई है। ऐसे में आपको इस मौके का फायदा उठा के निवेश करना चाहिए। जल्दी ये स्टॉक थ्री डिजिट में जाएगा और अगर आप इसको कम से कम तीन से पाँच साल के लिए होल्ड करें तो ये फाइव हंड्रेड का टारगेट भी दिखा सकता है। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेकर निवेश करें, लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.